नमस्कार, मैं हूं आपके साथ रितिका पांडे। आप देख रहे हैं news 21। हमारे खास बुलेटिन में बहुत बहुत स्वागत है आपका। खबरें विस्तार से।
टोक पिपलू उपखंड क्षेत्र के गोरधनपुर के ग्रामीण गुरुवार दोपहर को पिपलू तहसील कार्यालय के बाहर पहुंचकर बिजली समस्या को लेकर प्रदर्शन किया। साथ ही तहसीलदार इंद्रजीत सिंह चौहान को ज्ञापन सौंपा। सूचना पर निगम के अभियंता भी पहुंचे, लेकिन संतोषप्रद जवाब नहीं मिलने से ग्रामीणों ने तहसील कार्यालय के बाहर अनिश्चितकालीन धरना शुरू कर दिया। सरपंच प्रतिनिधि नरेंद्र सिंह, राघवेंद्र विजय सहित काफी संख्या में ग्रामीण धरने पर बैठे रहे। ग्रामीणों ने बताया कि गांव में बिजली ट्रांसफार्मर चोरी हो गया था, जिसके बाद बिजली चालू तो की गई, लेकिन ट्रांसफार्मर अधिकतर खराब रहता है, जिसके चलते कई घंटों तक बिजली आपूर्ति बाधित रहती है। भीषण गर्मी में गर्भवती महिलाएं, धात्री महिलाओं को काफी परेशानी उठानी पड़ रही है। भयंकर गर्मी के चलते प्रसूताओं, बच्चों को बिजली कटौती के चलते हाल बेहाल हो रखा है। ग्रामीणों ने बताया कि बिजली निगम को कई बार समस्या से अवगत करवाया गया, लेकिन लगातार अनदेखी से परेशान होकर गुरुवार दोपहर से तहसील कार्यालय के बाहर धरना शुरू किया है। साथ ही जब तक समस्या का स्थायी समाधान नहीं हो जाता, तब तक ये धरना जारी रहेगा।
हमारे गांव में गोवर्धनपुरा में पिछले दो दिन से मतलब ट्रांसफार्मर ख़राब हो गया, जल गया है। तो दो दिन से कल सुबह से मतलब ग्यारह बजे के आसपास से लाइट नहीं आई है। गांव में चार चार पांच डिलीवरी है तो छोटे बच्चे हैं, वो बहुत परेशान हो रहे हैं। और साथ ही हमने संबंधित अधिकारियों को अवगत करवाया तो वो कोई संज्ञान ही नहीं ले रहे हैं, कोई आश्वासन नहीं दे रहे हैं, कोई आ रही नहीं है, बात नहीं कर रहे हैं। हमने जे एन एन सबसे बात करी है। और पिछले एक साल पहले हमारे गांव में ट्रांसफार्मर चोरी हो गया था, उसकी हमने शिकायत करवाई तो उस पर कोई कार्रवाई अभी तक हुई नहीं है। उसके बाद में जो ट्रांसफार्मर अभी जला है उस पर सारे कनेक्शन करे गए थे, तो वो भी हर दूसरे तीसरे दिन दिक्कत आती है लाइट की और हर पंद्रह दिन में जल जाता है या कुछ होता है, लेकिन जो विभाग है वो कोई कार्रवाई कर नहीं रहा है। आज हम लोग यहाँ पे धरने पे बैठे हुए हैं, अब जब तक हमारा संशोधन नहीं होगा हम जाएंगे नहीं।